Hello everyone, good morning and I hope you all are good. आज इस वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ, अगर आपके पास पॉट कम होते हैं और जगह भी कम है तो आप कैसे एक ही पॉट में बहुत सारे प्लांट्स लगा सकते हैं और वो बहुत आसानी से ग्रो करते हैं और उसमें बहुत अच्छी सी ब्लूमिंग भी होती है। मैं आपको कुछ एग्जाम्पल्स दिखाने वाली हूँ जो मैंने अपने गार्डन में कर रखा है। एक ही पॉट में मैंने बहुत सारे प्लांट्स ग्रो कर रखे हैं और सभी में बहुत अच्छी ब्लूमिंग हो रही है। तो जो प्लांट हैं उनको हम उनकी सनलाइट और वाटरिंग के हिसाब से और सीज़न के हिसाब से बांट सकते हैं और एक ही पॉट में काफ़ी सारे प्लांट्स लगा सकते हैं। जैसे कि हमारे समर के जितने भी परमानेंट प्लांट होते हैं सभी को अच्छी सनलाइट चाहिए होती है, चाहे वो विंटर हो चाहे समर हो। तो इस तरीके से जो हमारे समर के परमानेंट प्लांट होते हैं उनके पॉट्स में काफ़ी जगह होती है, तो उसमें हम विंटर के प्लांट्स लगा सकते हैं। देखिए मैं दिखाती हूँ आपको कैसे। ये देखिए, जैसे कि एक मेरा पॉट है और जिसमें परमानेंट समर प्लांट Bougainvillea लगा हुआ था और इसमें बहुत अच्छी ब्लूमिंग हो रही थी और इसके फ्लावर्स अभी मैंने कट करे हैं तीन दिन पहले और इसकी काफ़ी सारी शॉर्ट्स वीडियो मैंने डाल रखी हैं। तो देखिए यहाँ से मैंने इसकी प्रूनिंग करी है, काफ़ी अच्छे से ब्लूमिंग हो रही थी। और देखिए इसके साइड में इतना सारा स्पेस बचा हुआ था, तो जैसे कि मेरे पास उस टाइम पॉट कम थे और काफ़ी सारे विंटर प्लांट लगाए थे सीड्स से, आइस के और poppy की। तो ये देख सकते हैं आप, इसके अब सीड्स बन रहे हैं, इसका मतलब इसमें बहुत अच्छी ब्लूमिंग हुई थी देखिए poppy में, और कितने सारे ये सीड पॉट अब तैयार हैं। और इवन देख सकते हैं आप, ये रही इसकी बर्ड्स इस तरीके से बनी हुई हैं, देख सकते हैं आप। और साइड में भी इसकी काफ़ी सारी बर्ड्स हैं poppy की, और अभी भी इसमें ब्लूमिंग हो रही है। और एक ही पॉट है ये देखिए, और इसमें मैंने लगाए थे पांच प्लांट, जिसमें एक परमानेंट प्लांट लगा हुआ था जिसको सनलाइट अच्छी चाहिए होती है, आप सभी जानते हैं Bougainvillea को। साथ ही में मैंने इसके इसमें लगा दिए थे तीन आइस प्लांट, देख सकते हैं सभी में ब्लूमिंग हो चुकी है और अब सब में सीड्स बनने के लिए तैयार हैं। देखिए आइस प्लांट्स में, और poppy का तो आपको मैंने दिखाई दिया है। तो इस तरीके से आप प्लांट्स को बांट सकते हैं। जैसे कि आपको पता है कि ये परमानेंट प्लांट है और इसके पॉट में जगह खाली है, तो आप विंटर के प्लांट्स लगा सकते हैं, क्योंकि जो विंटर के बहुत सारे प्लांट्स होते हैं विंटर में उनको अच्छी सनलाइट चाहिए होती है, और परमानेंट प्लांट जो समर होते हैं उनको तो सनलाइट चाहिए होती है। तो इस तरीके से इसमें मैंने आइस और poppy के प्लांट लगाए थे। चलिए और मैं काफ़ी सारे पॉट्स दिखाती हूँ जिसमें मैंने बहुत सारे प्लांट्स लगा रखे हैं और बहुत अच्छे से ग्रो हो रहे हैं और ब्लूमिंग भी हो रही है। आप देखिए ये है मेरा एक पॉट जिसमें कितने सारे प्लांट्स लगे हुए हैं। देख सकते हैं आप मैरीगोल्ड में कितनी हैवी ब्लूमिंग हो रही है। और इसमें जो मेनली प्लांट लगा हुआ था वो है हमारा, देखिए ये चिली hibiscus, देखिए इस तरीके से। और आप देख सकते हैं चिली hibiscus में भी कितनी अच्छी ब्लूमिंग हो रही है, देखिए इस तरीके से। इसको हम sleeping hibiscus के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि इसके जो फ्लावर्स होते हैं वो पूरी तरीके से खिलते नहीं हैं, इसलिए इनको sleeping hibiscus कहा जाता है। ये एक परमानेंट प्लांट है और पूरे ईयर बहुत अच्छे से ब्लूमिंग करता है। विंटर में इसमें बहुत हैवी ब्लूमिंग होती है।
तो इस तरीके से देखिए ये एक pot है और देखिए यही इसमें ये परमानेंट प्लांट लगा था चिली hibiscus और साथ ही में मैंने इसमें काफ़ी सारे मैरीगोल्ड के सीड्स डाल दिए थे और उनको मैंने ट्रांसप्लांट नहीं कराया क्योंकि लगभग इसी में ही थर्टी लगे हुए हैं इसके प्लांट और भी मेरे पास इसके फिफ्टी प्लस प्लांट हैं तो सभी को ट्रांसप्लांट करना और काफ़ी सारे पॉट्स देना और टेरेस पे गार्डनिंग करना वो पॉसिबल नहीं हो पाता। तो इसी में मैंने इनको रहने दिया जो इसके मैरीगोल्ड के प्लांट थे और ब्लूमिंग आप देख ही सकते हैं, एक एट इंच के pot में इतने सारे मैरीगोल्ड हैं, साथ ही में ये हमारा चिली hibiscus है और उसी के साथ में इसमें मैंने एक क्रिसेंथम का प्लांट लगाया था जिसमें बहुत अच्छी ब्लूमिंग हुई थी और देख सकते हैं आप ये क्रिसेंथम का प्लांट भी काफ़ी बड़ा है, देखिए इस तरीके से। और इसी pot में लगा हुआ है ये क्रिसेंथम का प्लांट, देखिए कितना हेल्थी और कितना बड़ा है। तो इस तरीके से इसमें मैंने तीन वैरायटी के प्लांट लगाए हैं और लगभग एक ही pot में आठ इंच के pot में यूँ कहें तो थर्टी प्लस प्लांट लगे हुए हैं और सारे काफ़ी अच्छे से ग्रो हो रहे हैं। देखिए इस तरीके से, देखिए कितनी हैवी ब्लूमिंग हो रही है मैरीगोल्ड में। देखिए ये एक pot है टेन इंचेस का और देख सकते हैं आप इसमें कितने सारे प्लांट्स लगे हुए हैं, ये देखिए इस तरीके से। और साथ ही में देखिए ब्लूमिंग भी हो रही है, ये देखिए इस तरीके से पॉपिंग में ब्लूमिंग हो रही है और साथ ही में देखिए इधर मॉर्निंग ग्लोरी में भी ब्लूमिंग हो रही है और ये एक ही pot है, देखिए इस तरीके से। और इसमें poppy के जो प्लांट लगे हुए हैं वो लगभग छः प्लस प्लांट poppy के लगे हुए हैं और इसमें तीन मॉर्निंग ग्लोरी के प्लांट लगे हुए हैं और तीनों ही मॉर्निंग ग्लोरी देखिए काफ़ी हेल्थी हैं। तो जब मैंने इसमें poppy plant की ये सीड्स लगाए थे, यानी कि सीडलिंग इनके ट्रांसप्लांट करी थी, जैसे कि poppy एक विंटर फ्लोरिंग प्लांट है तो इसमें स्पेस बचा हुआ था और मेरे पास उस टाइम पॉट्स कम थे, तो मैंने ये सोचा कि इसमें क्यों ना, जैसे कि ये हमारे विंटर के प्लांट ख़त्म हो जाएंगे तो पहले से ही क्यों ना हम समर की तैयारी भी कर लें। तो साथ ही में मैंने कुछ ये जो हमारा मॉर्निंग ग्लोरी होता है उसके भी सीड्स लगा दिए थे कि जब ये ख़त्म होंगी, हमारे जो विंटर प्लांट है ये ख़त्म हो जाएंगे तो ये जो हमारे समर के प्लांट है वो इसमें ग्रो करते रहेंगे। तो इस तरीके से हमारे पास विंटर के साथ साथ देखिए समर प्लांट्स भी ग्रो होते रहे। तो इस तरीके से जब स्पेस खाली हो और कोई सीजनल प्लांट है और उसका टाइम जाने वाला है तो आप उसी pot में पहले से ही दूसरे प्लांट्स को भी लगा सकते हैं। जैसे कि इसमें विंटर प्लांट लगे थे तो साथ ही में मैंने देखिए समर के सीड्स भी लगा दिए। तो इस तरीके से देखिए मॉर्निंग ग्लोरी ग्रो हो रहा है और काफ़ी सारी बर्ड्स बनी हुई है, देखिए इस तरीके से आपको नज़र आ रही होंगी। ये देखिए आप ये नहीं कह सकते कि प्लांट हेल्थी नहीं ग्रो हो रहे हैं। एक ही दस इंच के प्लांट में अगर आप वाटरिंग का, सनलाइट का और उनके फर्टिलाइज़र का ध्यान रखेंगे तो देखिए इस तरीके से आपको एक ही pot में आप कितने सारे प्लांट्स लगा सकते हैं। और ब्लूमिंग और बर्ड्स आप देख ही सकते हैं कितनी सारी बर्ड्स बनी हुई हैं मॉर्निंग ग्लोरी में और प्लांट काफ़ी हेल्थी हैं।
इसको मैंने बहुत बाद में लगाया था, बट मॉर्निंग ग्लोरी में ग्रोथ बहुत जल्दी होती है। तो देख सकते हैं आप कितने हेल्थी हैं इसके ये दोनों प्लांट मॉर्निंग ग्लोरी के, और इसमें मॉर्निंग ग्लोरी के तीन प्लांट लगे हैं। चाहे तो हम बाद में ट्रांसप्लांट कर सकते हैं जब हमारे पास पॉट हो जाए तो। और ये देख सकते हैं आप इसमें poppy में कितनी अच्छी ब्लूमिंग हो रही है। रोज़ इसमें दो तीन फ्लावर खिले रहते हैं। और आप ये देखिए इसमें कितने सारे सीड्स पॉट बने। इस तरीके से देखिए मेरे पास ये एक टेन इंचज़ का पॉट है और इसमें मैंने ये एक रोज़ प्लांट लगाया था, देसी रोज़। तो ये रोज़ का प्लांट बहुत छोटा था जब मैं अभी लेके आई थी, तो इसमें स्पेस काफ़ी सारा बच गया था साइड में। तो मैंने सोचा कौन सा प्लांट लगा सकते हैं जिनको दोनों को ही सनलाइट का रिक्वायरमेंट सेम हो। और मैं बहुत सारे प्लांट्स लाई थी। मान लीजिए जैसे इसमें ये रोज़ लगा है और अगर मैं बेगोनिया का प्लांट इसमें लगा देती जो कि विंटर फ्लोरिंग प्लांट होता है, तो बेगोनिया को सनलाइट की कम रिक्वायरमेंट होता है और वाटरिंग का भी कम रिक्वायरमेंट होता है। रोज़ को वाटरिंग और सनलाइट दोनों अच्छी चाहिए होती है। तो ऐसे में जो बेगोनिया का प्लांट होता है वो ख़राब हो जाता अगर उसको ज़्यादा सनलाइट में रखती और ज़्यादा वाटरिंग करती रोज़ के हिसाब से। तो इसलिए मैंने इसमें देखिए gazania लगाए हैं। तो इस तरीके से आप प्लांट डिसाइड कर सकते हैं उनकी सनलाइट के हिसाब से और वाटरिंग के हिसाब से। जैसे कि उनको जो भी पॉट में एक ही पॉट में प्लांट लगाए उनको सनलाइट भी एक जैसी चाहिए और वाटरिंग भी एक जैसी चाहिए। तो इस तरीके से आप लगा सकते हैं और दोनों के ग्रोथ देख सकते हैं आप। ये अभी प्लांट मैंने काफ़ी ज़्यादा सनलाइट में रखा था तो gazania की लीव्स थोड़ी सी आपको बर्न नज़र आ रही होंगी, बट इसमें बर्ड्स देखिए काफ़ी सारी बनी है, क्योंकि अब मैंने इसको यहाँ पे ला के रखा है जहाँ इसको दो तीन घंटे की मॉर्निंग की सनलाइट मिलेगी। बस देखिए इस तरीके से। तो इस तरीके से आप काफ़ी सारे प्लांट्स एक ही पॉट में लगा सकते हैं। और भी बहुत सारे प्लांट्स हैं जो मैंने एक ही पॉट में लगाए हैं, चलिए वो भी आपको दिखाती हूँ। ये देखिए ये एक पॉट था जिसमें मैंने कुछ पिटूनिया के प्लांट लगाए थे और साथ ही में देखिए कितने सारे मैंने आइस प्लांट लगाए थे। इसमें छः से सात मैंने आइस प्लांट लगाए थे और सभी में ब्लूमिंग हो चुकी है और सभी में अब सीड्स बन रहे हैं, तो देख सकते हैं। और इसमें भी ब्लूमिंग कितनी अच्छी हो रही है और ये पूरी सनलाइट में रखी हैं। पिटूनिया के प्लांट अब कुछ ख़राब होने लग गए हैं। तो इस तरीके से आप प्लांट्स लगा सकते हैं एक ही पॉट में अगर आपके पास पॉट की कमी है और जगह की कमी है। और मैंने आपको काफ़ी सारे प्लांट्स दिखाए हैं कि वो कितने अच्छे से ग्रो हो रहे हैं, देखिए एक ही पॉट में। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और आपको आइडिया हो गया होगा कि इस तरीके से आप एक ही पॉट में काफ़ी सारे प्लांट्स लगा सकते हैं। Thank you so much for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखिएगा। बाय।